हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का welcome है आपके अपने इस चैनल पे, जहां पे आपको CUET PG से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो प्रोवाइड कराई जाती है। मैंने ऑलरेडी चैनल पे आप लोगों के लिए काफ़ी सारी वीडियोस बना रखे हैं। मैंने आपको एक वीडियो के अंदर ये बताया था कि एप्लीकेशन फॉर्म जो है CUET PG का वो लगभग मिड मार्च में आ जाएगा, क्योंकि यूजीसी के जो चेयरमैन है एम जगदीश कुमार जी, उन्होंने अपने को अपने ट्विटर हैंडल से ये इन्फॉर्म किया था कि 15 मार्च तक, मतलब मिड मार्च का मतलब ये होता है कि 15 मार्च तक फॉर्म आ जाएंगे, ठीक है, बट अभी तक फॉर्म नहीं आए। सो इस वीडियो में बात करेंगे कि फॉर्म में क्यों देरी हो रही है, क्योंकि फॉर्म नहीं आया तो मैं भी आप लोगों के लिए प्रयास कर रहा हूं ये जानने के लिए कि भाई ये लोग डिले क्यों कर रहे हैं, क्या रीजन है जिसकी वजह से अभी तक फॉर्म नहीं आया है। और साथ ही साथ आपको कोई इंफॉर्मेशन भी नहीं दी गई है, ना तो ट्विटर हैंडल से आपको बताया गया है कि भाई डिले होगा, या फिर एनटीए ने भी ऐसा कोई नोटिस नहीं निकाला है कि थोड़ा डिले होगा, ठीक है। सो उसी पर मैंने काम किया और उसके बाद मैं आपको ये वीडियो बना के बता रहा हूं। सो बात करेंगे कि भाई फॉर्म क्यों नहीं आया अभी तक और कब तक आ रहा है एक्चुअल में, और फॉर्म को कैसे फिल करना है और फॉर्म को कौन-कौन फिल कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ कुछ वीडियो में मैंने ये कमेंट स्टूडेंट का देखा था कि जो गैप ईयर सर्टिफिकेट है वो कहां लगता है, कैसे बनवाना है, उसका यूज कहां होगा, तो वो भी मैं इस वीडियो में बात करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं कि यहाँ पे फॉर्म अभी क्यों नहीं आया। तो देखो यार, मैंने एनटीए में इसके लिए बात भी किया था कॉल करके कि क्या मसला है, क्यों यहाँ पर फॉर्म नहीं आया, तो उनकी तरफ से कोई क्लियर रेस्पॉन्स यहां पर नहीं देखने को मिला था। बट जो बातें वो यहां पर बोल रहे थे उनके अकॉर्डिंग हम लोग बात करें तो जो मार्च का एंड है, मार्च का जो एंड है तब तक आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल जाएगा। मार्च के एंड में आता है, इसका मतलब ये है कि अप्रैल के एंड तक फॉर्म चलेगा। उसके बाद एक मई का मंथ, मंथ जो है महीना बच जाता है, तो उसमें एडमिट कार्ड है, सिटी अलोकेशन है, वो चीजें चलेगी। और उसके बाद 1 जून से तो आपका पेपर होना है, ठीक है। तो एक महीने तो ये फॉर्म आपको फिल करवाने वाले हैं। तो अगर मार्च के एंड में अब यहाँ पर ये फॉर्म आता, हालांकि जैसा कि ये लोग बोल रहे थे कि 2 दिन में आ जाएगा, 1 दिन में आ जाएगा, वेबसाइट पर चेक कर लीजिए, लेकिन ये चीजें मैं पिछले 4 साल से मेरे को पता है, इसी फील्ड में मैं काम कर रहा हूं, तो इनके 1 या 2 दिन नहीं आते हैं, फॉर्म में डिले हो जाता है। सो आप ज्यादा से ज्यादा मान के चल सकते हो कि इस महीने के एंड तक आपका फॉर्म आ ही आ ही जाएगा, ये कंफर्म है, ठीक है। ओके, अब देखिए फॉर्म को कैसे फिल करना है, तो इसके लिए मैं आपको उस समय वीडियो बना के बता दूंगा। अब दूसरा ये है कि फॉर्म को कौन-कौन फिल कर सकता है, क्योंकि स्टूडेंट का ये भी कमेंट रहता है कि जो है हमारा अभी रिजल्ट नहीं आया, यूजी का जो रिजल्ट है वो हमारा नहीं आया, तो क्या हम, हम जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं? बिल्कुल जो है आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि जब आपका रिजल्ट नहीं आया है लेकिन यूनिवर्सिटी काउंसलिंग वगैरह करवा लेती है, तो उसके बाद जो है आपको यहाँ पे मार्कशीट जो होती है उसकी जरूरत पड़ती है। तो मार्कशीट जो है लगभग सितंबर एंड में या फिर अक्टूबर मंथ तक आप जमा करवा सकते हो, बट ये एक्चुअली डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी पे कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहे हो, कहां पे आपको एडमिशन लेना है और उन्होंने कितने महीने का टाइम आपको यहां पर दिया है, ठीक है। तो उस हिसाब से बट आप फॉर्म को फिल कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम यहां पर नहीं होगी, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको आती है इन सब से रिलेटेड तो मेरे नंबर दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप मुझे वहां से व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं।
अब जो गैप ईयर वाले स्टूडेंट है उनके लिए मैं थोड़ा सा बात कर लेता हूं। तो देखो यार, आपको गैप ईयर सर्टिफिकेट की जरूरत अभी नहीं पड़ेगी और ना ही जब आप अभी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करोगे तो कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत आपको पड़ने वाली है। इसके भी क्लैरिटी अभी हम आपको दे रहे हैं कि अभी आपको खास डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। एक जो आपका फोटो होता है, ठीक है, एक फोटो एंड एक जो है आपका जो सिग्नेचर है उसकी आपको जरूरत पड़ने वाली है, तो ये तो आपके पास है ही है, ठीक है। और इसके अलावा गैप ईयर सर्टिफिकेट की जरूरत अभी नहीं पड़ेगी जब यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग होगी। और ये भी डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी पे कि मान लीजिए कोई यूनिवर्सिटी जो है आपको गैप ईयर सर्टिफिकेट मांगती नहीं है तो फिर आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि मान लीजिए कोई स्टूडेंट 2020 में, समझिए मेरी बात को, जैसे मान लीजिए किसी स्टूडेंट ने 2020 में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, तो अभी चल रहा है 2023, तो अगर देखा जाए तो आपको गैप ईयर जो सर्टिफिकेट है वो देखने को मिलेगा, क्योंकि 2020 से लेके 2023 तक आपने कुछ भी नहीं किया, आपने ग्रेजुएशन 2020 में कंप्लीट कर ली। तो अब ये सारी यूनिवर्सिटी नहीं मांगती, अगर कोई यूनिवर्सिटी मांग रही है तो उसका फॉर्मेट यहाँ पे आपको मिल जाता है। ये गैप ईयर सर्टिफिकेट आप इजीली बना सकते हो, क्योंकि मैंने कुछ कमेंट, कमेंट में भी देखा था कि सर कहाँ से बनेगा, कैसे बनेगा, तो आप किसी भी लॉयर से ये बनवा सकते हो, जिसमें आपको ये श्योरिटी देनी होती है कि तीन साल में मैंने जो है ड्रॉप लिया है, मैंने स्टडी नहीं की है या फिर मैंने कोई और काम किया है, तो उस पर नोटरी वगैरह हो जाती है, वो भी एक तरीके से वैलिड आपका माना जाता है। बाकी यूनिवर्सिटी अपनी वेबसाइट पे भी कुछ फॉर्मेट अवेलेबल कराती है यूनिवर्सिटी, तो आप वहां से भी उसको डाउनलोड करके बना सकते हो। अदरवाइज जो लॉयर से आप बनाते हो वो भी यहाँ पे कंफर्म होता है, क्योंकि आप उस पर अपने सिग्नेचर वगैरह करते हो तो आप खुद ये गारंटी देते हो कि हाँ भाई मैंने तीन साल में कुछ यहाँ पे नहीं किया है, सो मेरा गैप ईयर है, ठीक है। क्लियर हुआ आपको? तो मार्च के एंड तक जो हम लगभग जो है फॉर्म को मान के चलते हैं, बाकी पहले भी आएगा तो मैं आपको जरूर यहाँ पे बता दूंगा। अब थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूं कि अगर आप पॉलिटिकल साइंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो पीजी क्यूपी 42 के लिए, तो 10 अप्रैल से हमारे यहाँ पे उसके लिए जो है क्लासेस स्टार्ट हो रही है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक और वीडियो मिलेगा जिसमें आपको कोर्स का सारा डिटेल मिल जाएगा कि कैसे ज्वाइन करना, कब से क्लासेस स्टार्ट होगी, क्या क्या मिलेगा, सब कुछ आपको वहां पे बताया गया है। अब साथ ही साथ जो सारे स्टूडेंट है, मतलब जिनके कोई भी सब्जेक्ट हो, जैसे पॉलिटिकल साइंस नहीं, हिंदी, इंग्लिश, ज्योग्राफी, साइंस के, बीटेक के जो भी स्टूडेंट है, जिसमें कि आपको पार्ट ए के जो क्वेश्चन है जिसमें आपको 25 क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं, तो उसके लिए भी हमारे पास जो क्लासें है वो अवेलेबल है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, उस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करिए और वहां से आप इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। कोर्स का जो प्राइस है केवल और केवल 200 है। अब देखिए इसमें आपको क्लास मिलेगी इंग्लिश एंड मैथ और रीजनिंग दोनों की आपको क्लास मिलेगी, उनके नोट्स भी आपको मिलेंगे। इसके अलावा हम जो है इसमें क्या कर दिए, 15 जो मॉक टेस्ट है, मॉक सीरीज वाले हैं, वो हमने यहाँ पे रख दी है, ठीक है। तो अब ये आपका एक बार कोर्स कंप्लीट हो जाएगा इसमें, उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। 15 मॉक जो है आपको यहाँ पे मिलेंगे, मतलब 25-25 के जो है 15 आपको सेट यहाँ पे मिलेंगे। ये पहले नहीं थे बट अभी हमने ऐड कर दिए हैं, तो आपको 15-15 ये सेट यहाँ पे मिल जाएंगे, प्लस में इसकी क्लास, उसकी रिकॉर्डिंग, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा केवल 200 में। तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है। बाकी फॉर्म के लिए थोड़ा सा अपने को वेट करना पड़ेगा। जो डेटा अभी तक आ रहा है उसके अकॉर्डिंग तो यही लग रहा है कि मार्च के एंड में फॉर्म आएगा, क्योंकि अभी तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। चाहे आप एनटीए की वेबसाइट पे जाके देख लो और चाहे जो है आप ट्विटर हैंडल पे जाके देख लो, वहां पे भी इंफॉर्मेशन नहीं है। जब तक मैं ये वीडियो दे रहा हूं तब तक की बात कर रहा हूं। अगर आपने आने के बाद इस वीडियो को देखा तो हो सकता है आप बोल दे कि सर वहां तो अवेलेबल है, बट मैं बात कर रहा हूं जब तक ये वीडियो जा रहा है तब तक ही। अगर बाद में आएगा तो मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो गाइस। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए एंड आप लोगों का इतना सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से शुक्रिया।